आचार्य श्री नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। आचार्य श्री, मंदिर में बहुत व्यक्ति आते हैं, श्रद्धा श्रावक आते हैं और उनके पसीनों से बड़ी स्मेल आती है, तो बहुत बार भाव बिगड़ जाते हैं और कितना ही व्यक्ति पूजा में ध्यान से बैठा हो या कर रहा हो, जाप कर रहा हो, तो ऐसे में क्या करना चाहिए, कैसे उसका संकट समाधान करा जाए?
शरीर से स्मेल आना, बदबू आना, सच में ये हमारी शरीर की अशुद्धि है। मन की अशुद्धि तो है ही है, एक शरीर की भी अशुद्धि होती है। व्यक्ति जब गंध संद खाने लगता है और अवक्ष का सेवन करता है, रात्रि भोजन करता है, मांस मदिरा का सेवन करता है, तो इनके शरीरों से बहुत स्मेल आने लगती है, बदबू आने लगती है। आपको प्रैक्टिकल करना तो आप देख लीजिए, कोई व्यक्ति लहसुन बहुत खाता है, प्याज बहुत खाता है, तो उसके पसीने इतनी बदबू आती है कि वह दूसरा व्यक्ति के भाव बिगाड़ने में कारण बनता है। आप मंदिर आते हैं तो मंदिर आने वालों को तो त्याग ही होना चाहिए, रात्रि भोजन का त्याग होना चाहिए, आलू प्याज का त्याग होना चाहिए, शराब का त्याग होना चाहिए, और ये नशीले जितने भी पदार्थ हैं, ड्रग्स है, बीड़ी है, सिगरेट है, गुटखा है, इनका त्याग होना चाहिए। यदि ये त्याग नहीं है तो नियम से शरीर से बदबू आएगी। और अभिषेक करते समय आप अभिषेक कर रहे हैं, सामने वाला व्यक्ति इतने भावों से आया है और आपकी स्मेल से उसके भाव बिगड़ जाते हैं, ठीक है ना। एक तो आपको पूरा दुपट्टा ढांकिए और इस प्रकार की वस्तुओं का सेवन मत कीजिए। यदि आप करते हैं तो आप पूजा के अधिकारी नहीं है, क्योंकि आप अपने भाव के साथ साथ दूसरे के भी भाव बिगाड़ रहे हैं। तो हमें पूर्ण ध्यान करना चाहिए, पवित्र स्थान है। कहते हैं मंदिर की पवित्रता कब रखेगी, कायम रहेगी। मंदिर को अस्य कम क्यों होते जा रहे हैं? देवी देवताओं का आना जाना बंद क्यों हो रहा है? तुम्हारे अशुद्ध मंदिर में क्यों आएंगे? क्योंकि आपने अशुद्धि फैलाई है। आपने वहाँ का वातावरण सुगंधमय होना चाहिए। समोसरण में देखिए पुष्प वृष्टि होती है, सुगंध वर्षा होती है, वो क्यों होती है? वहाँ का वातावरण बहुत सुंदर होना चाहिए। मैं लोगों से कहना चाहूँगा कि आप अपने मंदिर में सुगंध का वातावरण रखें, चंदन का छिड़काव करें, गुलाब जल आदि रखें, और वहाँ पर जो अहिंसक जो हैं धूप आदि है, धूप आदि का वहाँ पर सेवन करें। आप वहाँ पर कुंड रखें जिसमें थोड़ी सी अष्टगंध की धूप डालें, दो चार चुटकियाँ, आप एक छोटा सा अंगार जला लें और उसमें धूप खें, तो आपके मंदिर का जो वातावरण, यदि ऐसे लोग भी यदि आ रहे होंगे तो वहाँ की जलवायु जो है शुद्ध रहेगी, तो लोगों के परिणाम खराब नहीं होंगे। मंदिर में प्रवेश करते ही सुगंध का वातावरण होना चाहिए। धीरज, किसका वातावरण होना चाहिए? सुगंध का वातावरण और संगीतमय वातावरण होना चाहिए। आते ही संगीत बज रहा हो हल्का हल्का सा, और पूरा का पूरा वातावरण स्वच्छ और सुंदर और सुगंधितमय हो, ऐसा जिनालय होना चाहिए। मैं कई बार जो जब यात्रा करने गया था तो सिताम्बरों के मंदिर गया था। आप देखिए उनके मंदिर में प्रवेश करती कहीं चंदन की खुशबू आ रही है, कहीं केसर की खुशबू आ रही है, कहीं धूप की सुगंध की, वो वास, जितना सुंदर वास होगा, मतलब कि घ्राण भी तृप्त हो, कान भी तृप्त हो, हर चीज़ तृप्त हो, मन भी तृप्त हो, वहाँ पे प्रभु से व्यक्ति जल्दी शीघ्रता से जुड़ जाता है। ये निमित्त है। बाह्य वातावरण जितना शुद्ध होगा, हमारे भाव भी उतने ही शुद्ध हो जाते हैं। जो लोग इस प्रकार से अपने अंदर गंदगी रखते हैं, मैं उनसे कहना चाहूँगा कि आप लोग इन वस्तुओं का त्याग करें, अवक्ष का, जिससे आपके शरीर से भी सुगंध वायु निकले और आपका भी मन लगे, दूसरे का भी मन प्रभु की पूजा में लगे।
आचार्य श्री नमोस्तु। जिनेन्द्र नरपत्या शंका कर रहे हैं दिल्ली से कि जो पुराने मंदिर हैं इनका हम लोगों को क्या करना चाहिए कि जिससे समाज दर्शन करे, पूजन करे, धर्म का लाभ ले। कृपया शंका का समाधान करें। नमोस्तु आचार्य श्री।
जो हमारे मंदिर हैं, पुराने मंदिर हैं, उनका संरक्षण और संवर्धन अत्यंत ज़रूरी है। हम सब लोगों को ध्यान रखना चाहिए, हमारे जितने भी पुराने मंदिर हैं उनके लिए दान निकालना चाहिए। सप्त क्षेत्र में दान देते हैं तो उसमें एक जीर्णोद्धार नाम का दान है। जीर्णोद्धार, जो जीर्ण शीर्ण हमारी वस्तु हो गई है, जो पांडुलिपि है, पुस्तकें हैं और तीर्थ हैं, मंदिर हैं, ये जीर्ण शीर्ण हो गए हैं, तो उनका उद्धार होना चाहिए। आपका धन जो है, आपकी जो संपदा जो है, उनके उद्धार के लिए निकलना चाहिए। हजारों नए मंदिर बनवाने का जो फल है, वो एक पुराने मंदिर का जीर्णोद्धार करने का फल होता है। इसलिए आज देखिए सौ सौ, दो सौ, पाँच सौ, हजार, दो हजार वर्ष प्राचीन प्राचीन मंदिर हैं हमारे। कैसे बुजुर्गों ने उस समय मंदिर बनाए होंगे, गुरुओं की प्रेरणा से बने होंगे, और आज वो कराह रहे हैं जीर्णोद्धार के लिए, आवाज़ लगा रहे हैं कि कोई तो आए और मेरा उद्धार करे, मेरे कष्ट का निवारण करे, मुझे भी सुंदर बनाए, मैं भी यह मंदिर प्रभु की प्रभावना में कारण बनूं, ऐसा वह भी कराए रहे हैं, आपको आवाज़ दे रहे हैं। सभी दानवीरों से मैं कहना चाहूँगा, प्राचीन मंदिरों के उद्धार के लिए आपको दान निकालना चाहिए। जितने भी लोग हैं, कुछ न कुछ अंश निकाल करके उस स्थान पर आप अपना धन को दें, जिसके माध्यम से प्राचीन तीर्थों का उद्धार हो सके।
आचार्य प्रज्ञसागर जी महाराज जी के चरणों में नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु।
मैं राजकुमार जैन, अभी मैं महावीर जी गया, वहाँ पहले खुली जगह थी, वहाँ वर्धमान सागर के सानिध्य में चौबीस तीर्थंकरों के मंदिर बनाए गए और जिसमें बनाने के बाद वहाँ कोई व्यवस्था ही नहीं है। ऐसा क्यों हो रहा है? एक हमारे जायसवाल समाज वालों ने नया मंदिर का वसुधन जी महाराज की सानिध्य में शिलान्यास कराया। ऐसे मंदिर इतने हो जाएंगे तो यात्री बड़े मंदिर के अलावा और कहीं नहीं जाता है। एक बार दर्शन करता है या शांतिवीर नगर के दर्शन करके, इतने मंदिर बनने की व्यवस्था कौन करेगा? वैसे ही कई मंदिरों में भी अभिषेक करने के लिए कोई भी यात्री नहीं दिखता और वहाँ के व्यवस्था करने के लिए पेड कर्मचारी रखने पड़ते हैं जिससे कि वहाँ का अभिषेक हो सके। ऐसा क्यों हो रहा है महाराज जी, इसका समाधान कीजिएगा।
ये बिल्कुल बात सही है, जहाँ पर ऑलरेडी मंदिर है वहाँ पर मंदिर की आवश्यकता नहीं होती है। अब तीर्थों में देखा जाता है कि एक मंदिर है, दो मंदिर, तीन मंदिर, बहुत है एक दो घंटे की वंदना के लिए, लेकिन वहाँ पर मंदिर मंदिर बनते जाएं, वेदी वेदी बनते जाएं, तो उनका संरक्षण कैसे होगा, उनका संवर्धन कैसे होगा? और फिर हमको नौकर लगाना पड़ेगा। ध्यान रखना, गुरु की सेवा और प्रभु की सेवा और माता पिता की सेवा कभी नौकर से नहीं होना चाहिए। और जिस दिन ये होने लग जाए तो समझ लेना उस दिन हमारा पंचम काल प्रारंभ हो चुका है। इतने ज़्यादा मंदिर मत बनवाओ, जहाँ पर ना हो वहाँ पे बनाइए, जहाँ पे बीस पच्चीस पचास सौ घर है वहाँ पर रखिए मंदिर का, दर्शन कर सकें, पूजा पाठ कर सके, पाठशाला चल सके, स्वाध्याय हो सके। लेकिन जहाँ पर है ही है वहाँ पर बनाने की आवश्यकता क्या है? आप वहाँ पर दूसरे काम करो, जन उपकार के काम करो, औषधि औषधालय खोलिए, स्कूल खोलिए, अहिंसा की प्रभावना हो ऐसे कार्य कीजिए, लोगों का उपकार हो सके, दया करुणा के काम हो सके, जीव दया के केंद्र बनाइए, पक्षी पशु पक्षी के आदि अस्पताल बनाइए, उनके कष्ट निवारण हो सके। ऐसे जन लोकोपकार जैसे काम करना चाहिए। यदि आपके पास जगह है, आपके पास स्थान है, ऐसा नहीं कि कंपटीशन हो जाए कि जायसवाल सोचे कि खंडेलवाल का मंदिर बना तो जायसवाल बनाएगा, जायसवाल सोचे खंडेलवाल मंदिर बनेगा, मतलब अपने अपने समाज का हमारा भी मंदिर होना चाहिए, हमारा मंदिर, ये तो अहंकार की लड़ाई है। आदमी छोटा होते जा रहा है, मकान बड़े होते जा रहे हैं, ये अहंकार का प्रतीक है, ये महा अहंकार का प्रतीक है। अहंकार नहीं चलती भैया। जीवन में विनम्रता लाओ, प्रभावना करो, धर्म की प्रभावना करो। बहुत सारे उपाय हैं, उससे भी धर्म की प्रभावना होती है। आध्यात्मिक और आत्म साधना के केंद्र हैं, जब आपके पास पहले से ही हैं तो फिर और जगह बनाने की ज़रूरत आवश्यकता नहीं थी। धन इकट्ठा करना ही हमारा जो है कार्य नहीं होना चाहिए। आगे सोचो भी तो भी आगे पचास सौ साल पीढ़ी आएगी, वो क्या करेगी? आज की जनरेशन जॉब कर रही है, बाहर जा रही है, विदेश जा रही है, घर से बाहर जा रही है, उन्हें पूजा पाठ पता नहीं है, आहार दान देना पता नहीं है, आगे क्या होगा? तो इन सबको देखते हुए इतना ध्यान रखा जाए, जहाँ आवश्यकता हो वहाँ बनाएं, जहाँ ना हो वहाँ पर और चीज़ बना करके धर्म की प्रभावना करें।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे।